Hello and welcome everyone, this is S Institute, my name is Saifullah. आज हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का लेक्चर नंबर 13 पढ़ेंगे, जिसमें हम बात करेंगे Equipotential सरफेसेस के बारे में। और आप ये बात जानते हैं अच्छे तरीके से कि इससे पहले वाले लेक्चर्स में हम लोगों ने जो इलेक्ट्रोपोटेंशियल्स से रिलेटेड, इलेक्ट्रिक फील्ड से रिलेटेड जो हम लोगों ने पढ़ा था और उसमें <laughs> कुछ प्रॉब्लम्स को भी समझा था, तो relation between electric field and potential, तो उसमें एक क्वेश्चन जो आखिर में हमने बताया था जिसमें 5 वोल्ट आया था, तो उसको आप करेक्शन कर लीजिएगा, उसमें माइनस फाइव वोल्ट आएगा, उसका ऑप्शन में मिस्टेक हो गया था और आंसर में भी, ठीक है। बाकी अब हम लोग समझ रहे हैं Equipotential सरफेसेस है क्या चीज़, Equipotential सरफेसेस कहते हैं किसे। अब देखिए, जैसे पिछले लेक्चर में हमने एक आखिरी एग्जांपल बताया था कि ये आपका इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन है, this is electric field line, ठीक। अब यहाँ पर पॉइंट ए है और यहाँ पर पॉइंट बी है, दिस इज पॉइंट ए और दिस इज पॉइंट बी। कह रहा है कि पोटेंशियल निकालिए एट पॉइंट बी पर, पॉइंट बी पर पोटेंशियल क्या होगा, और <clears throat> पॉइंट ए का पोटेंशियल 30 वोल्ट दिया हुआ है, तो और इलेक्ट्रिक फील्ड जो है, इलेक्ट्रिक फील्ड, वो इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू जो दिया हुआ है वो है 15 वोल्ट पर मीटर, ठीक है। तो आपने ये सवाल को बनाया था, इस सवाल को आपने समझा था, ये दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है, यानी पॉइंट ए और ए से बी का जो डिस्टेंस है वो है 2 मीटर। तो इस सवाल को आपने समझा था क्या चीज़, कि आपने देखा था कि इलेक्ट्रिक फील्ड में जो था formula del V, delta V is equal to minus E, potential और इलेक्ट्रिक फील्ड का relation minus E into delta R, ठीक है, डॉट प्रोडक्ट। अब ये जब डॉट प्रोडक्ट हटाते थे हम लोग तो E delta R to cos theta, जो थीटा होता था वो इलेक्ट्रिक फील्ड और आर के बीच का एंगल होता था। तो ये चीज़ हमने समझा था। अब यहाँ जैसे ए से बी जाना है तो ए से पॉइंट बी जाना है, तो ए से बी जा रहे हैं हम, तो ये हो गया हमारा आर, ठीक है। और इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन किधर है, इस तरफ डायरेक्शन है, इधर डायरेक्शन है। तो ये कितना डिग्री बना, 90 डिग्री बना। तो यहाँ पे जब हम कॉस 90 वैल्यू पुट करेंगे तो कॉस 90 का वैल्यू क्या होता है, 0। तो क्या हो जाएगा, डेल वी का वैल्यू क्या हो जाएगा, 0 आ जाएगा। और जब डेल वी 0 हो जाएगा तो इसका मतलब क्या होगा, डेल वी का मतलब क्या होता है, V, V B minus V A, final minus initial potential, final potential minus initial potential equal to 0। तो पोटेंशियल क्या हो गया आपस में, बराबर हो गया। तो ये जो ये यहाँ पर ये इस पॉइंट पर और इस पॉइंट पर पोटेंशियल जब बराबर हो जाता है, पोटेंशियल जब इक्वल हो जाता है किसी भी सरफेस पे, हर पॉइंट पर सेम पोटेंशियल होता है, हर पॉइंट पर सेम पोटेंशियल होता है किसी भी सरफेस पर, A surface which have same potential at each point is called equipotential surface. उस सरफेस को हम लोग क्या कहते हैं? Equipotential सरफेस कहते हैं। और Equipotential सरफेस होने के लिए ज़रूरी ये है कि Equipotential सरफेस क्या होगा? ऑलवेज परपेंडिकुलर होगा इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस के, ऑलवेज परपेंडिकुलर होगा इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस के, किसी तरीके से भी वो परपेंडिकुलर होना चाहिए। तो अब यहाँ पर आप ये समझिए, ये है आपका Equipotential सरफेस का definition. A surface which have same potential at each point is called equipotential surface. A surface जिसमें मतलब वो सरफेस जिसके हर पॉइंट पर, ईच पॉइंट पर पोटेंशियल क्या हो, सेम हो, उस, उस सरफेस को हम लोग क्या कहेंगे? इक्यू। इक्यू मतलब होता है समान, इक्वल, पोटेंशियल मतलब पोटेंशियल, इक्वल पोटेंशियल हो तो उस सरफेस को हम लोग Equipotential सरफेस कहते हैं। जैसे कि एक सरफेस है आपका दिया हुआ, ये सरफेस है आपका दिया हुआ, ठीक है। अब इस सरफेस में पॉइंट ये हुआ one, point one, point two, point three, point four. तो point one, point two, point three, point four जो है वो क्या हुआ, V one, V two, V three अगर बताया जाए, यानी पॉइंट वन पर, टू पर, थ्री पर और फोर पर बराबर बताया जा रहा है, तो ये सरफेस कैसा होगा? ये सरफेस होगा Equipotential सरफेस। क्लियर, पहला पॉइंट ये। दूसरा पॉइंट आपको ये याद रखना है कि Equipotential सरफेस जो होता है वो ऑलवेज परपेंडिकुलर होता है इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस के। Equipotential सरफेस क्या होता है? Always perpendicular electric field lines के। मतलब कोई भी Equipotential सरफेसेस होगा, कोई भी Equipotential सरफेसेस होगा, उसमें जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस होगा वो परपेंडिकुलर होगा, सरफेस के परपेंडिकुलर होगा। याद रखना, सरफेस के परपेंडिकुलर, चाहे इस तरीके से हो, चाहे अगर इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ऐसे जा रहा है, मान लीजिए इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ऐसे जा रहा है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ऐसे जा रहा है, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ऐसे जा रहा है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन सरफेस के क्या होना चाहिए? परपेंडिकुलर होना चाहिए। तो सरफेस ऐसे होगा, परपेंडिकुलर होना चाहिए, 90 डिग्री, 90 डिग्री। समझ में आ रही है बात? 90 डिग्री होना चाहिए सरफेस और इलेक्ट्रिक फील्ड का जो डिग्री एंगल बनना चाहिए वो 90 डिग्री, मतलब electric field lines 90 degree show होना चाहिए। इस पॉइंट को याद रखना। अब यहाँ पर यह बात है कि why equipotential surfaces and fields lines, यानी Equipotential सरफेस और फील्ड लाइंस परपेंडिकुलर क्यों होता है, इसका रीजन क्या है, इसका रीजन होने का कारण क्या है। तो ये बात, ये सवाल यहाँ पर कि why equipotential surfaces and field lines are perpendicular, अगर ये सवाल जहन के अंदर आ रहा है, दिमाग के अंदर आ रहा है, तो उसको समझिए आप किस तरीके से होता है। जैसे कि आप Equipotential सरफेसेस है, ठीक है, ये इक्विपोटेंशियल, एक मिनट, ये आपका Equipotential सरफेसेस है, मान लीजिए this is your equipotential surfaces. अब क्या है, आपने इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस को एक एंगल पे रखा Equipotential सरफेस, ठीक, अब यहाँ पर हम ये सरफेस है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस है। अब ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जो है उसको हमने एक एंगल पर रखा, थीटा पर, परपेंडिकुलर नहीं रखने के बजाय थीटा पर रखा। तो अब बात ये समझना कि जब हमने थीटा पे रखा तो इसका दो कंपोनेंट बनेगा, एक कंपोनेंट तो बनेगा इस डायरेक्शन में, ठीक है, इस डायरेक्शन में, और एक कंपोनेंट बनेगा इस डायरेक्शन में, ठीक है। ये मान लेते हैं ई वन और ये हो गया ई टू, ठीक। अब ये जो ई वन है वो <clears throat> surface के पैरेलल बन रहा है। ई वन क्या है? सरफेस के पैरेलल। ये ई वन सरफेस के पैरेलल, मतलब ये सरफेस है और ये ई वन है, तो सरफेस के पैरेलल हुआ और ऐसे नहीं जा रहा, ये परपेंडिकुलर, ये ई टू परपेंडिकुलर है, तो ई वन है, तो ई वन जब होगा तो component E F, component E F parallel to equipotential E F हुआ, तो इसलिए ई वन जो है वो जीरो के बराबर नहीं होगा, यानी उसका एंगल तो जीरो होगा नहीं। क्यों? क्योंकि पैरेलल में आ रहा है ये चीज़, बात समझ में आ रही है ये चीज़, ये बात। कॉस, अ, 90 डिग्री का वैल्यू जीरो होता है तो ई वन जीरो नहीं होगा, तो जब ई वन जीरो नहीं होगा तो D V by D R भी जीरो नहीं होगा, नॉन जीरो होगा। मतलब समझ में आ रहा है ये बात, रिलेशन होता है ना minus D V by D R, तो ये भी नॉन जीरो होगा। जब ये नॉन जीरो होगा तो डी वी भी क्या होगा, नॉन जीरो होगा, जीरो के बराबर नहीं होगा। तो ये जो कंडीशन है वो Equipotential को वायलेट करेगा, मतलब इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर सेम पोटेंशियल नहीं होगा, सबका पोटेंशियल का वैल्यू जो होगा वो अलग-अलग होगा, डिफरेंट होगा। इसीलिए जो ये लाइन है ई टू, ये परपेंडिकुलर शो कर रहा है सरफेस के ऊपर, इसीलिए Equipotential Surface के ऊपर जो फील्ड लाइंस परपेंडिकुलर होता है, क्योंकि इस पॉइंट पर जो वैल्यू आएगा वो हमेशा सेम आएगा, सेम पोटेंशियल आएगा। इसका एग्जांपल हमने आपको अभी बताया, इस तरीके से समझाया, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये चीज़, ये वाला एग्जाम्पल आप समझ सकते हैं कि कैसे आएगा। क्लियर ये बात? ठीक है, देखिए यहाँ पर पोटेंशियल क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। बात समझ में आ गया क्या हुआ? तो इस, इस पॉइंट्स को आप उतार लीजिए, इसको आप उतार लें। अब यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं जिसको आप समझना, पॉइंट चार्ज, ठीक है, पॉइंट चार्ज, पॉइंट चार्ज अगर हम ले रहे हैं, जैसे हम ले अगर पॉजिटिव, ठीक, पॉजिटिव लेंगे तो ये एक सरफेस हुआ मान ले रहे हैं, और ये दूसरा सरफेस हुआ, ठीक। पॉजिटिव में डायरेक्शन जो होता है फील्ड लाइंस का वो किधर होता है, रेडियली आउटवर्ड होता है या टुवर्ड्स होता है? रेडियली आउटवर्ड होता है, बाहर की तरफ जाता है, पॉजिटिव से बाहर की तरफ जा रहा है, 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 अब यहाँ पर ये समझना है कि ये सरफेस है, एक ये सरफेस हुआ और एक ये सरफेस हुआ। तो ये सरफेस पे अगर हम we one लेते हैं और ये सरफेस पे we to लेते हैं, ठीक है, we one और we to, यानी पोटेंशियल वन और पोटेंशियल टू, तो इस सरफेस पे जितना पॉइंट लाई कर रहा है सभी पर पोटेंशियल सेम होगा, लेकिन इस सरफेस पे भी पॉइंट जो लाई कर रहा है सभी पोटेंशियल सेम होगा। तो we one और we to में रिलेशन क्या होगा, तो पता ये चलेगा कि we to जो है, we to जो है बड़ा होगा किससे, we one से, है ना। ये बात, ये बात समझ में आता है कि नहीं आता ये चीज़। तो यहाँ पर क्या होगा, we one जो होगा वो क्या होगा, बड़ा होगा किससे, we to से, ठीक है। पहले शायद हमने कह दिया we to बड़ा होगा we one से, नहीं, we one बड़ा होगा we to से। क्यों? क्योंकि आपने पढ़ा था कि पोटेंशियल इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में जब हम जाते हैं तो पोटेंशियल का वैल्यू क्या होता है, घटता जाता, घटता जाता, घटता जाता। ये बात याद रहना चाहिए। तो इसमें क्या होगा, we one बड़ा होगा किससे, we to से, क्योंकि देखिए घट रहा है। इस पॉइंट पर अगर हम गौर करें, यहाँ we one है और यहाँ we to है। अब यही नेगेटिव चार्ज हम लें, ठीक, तो नेगेटिव चार्ज में ये एक सरफेस हुआ और एक ये सरफेस हुआ। अब नेगेटिव में क्या होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस का डायरेक्शन क्या होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस का डायरेक्शन क्या होता है, टूवर्ड्स होता है, radially towards, inward, radially inward, outward नहीं होगा, रेडियली इनवर्ड, ठीक, अंदर की तरफ। तो अंदर की तरफ आ रहा है, तो अगर हम यहाँ पर लेते हैं पॉइंट we one और यहाँ पर लेते हैं पॉइंट we to, तो अब इसमें रिलेशन बताइए। तो हमने बताया कि जी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस के साथ साथ चलने पे पोटेंशियल क्या होता है, घटता है। तो जब पोटेंशियल घटेगा तो इसमें पोटेंशियल, बड़ा पोटेंशियल कौन होगा, यानी ये बड़ा है और उसके बाद इधर आ रहे हैं तो ये छोटा हो गया। जैसे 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 करीब में आते जा रहे हैं पोटेंशियल घटते जाएगा, घटते जाएगा। तो इसमें क्या हुआ, we to का वैल्यू बड़ा हुआ किससे, we one से। इस सरफेस पर सभी का जहां पर भी जिस पॉइंट पे भी रखेंगे सबका पोटेंशियल we one के बराबर होगा। इस सरफेस पे जहां पे भी जो पॉइंट मान लीजिए यहाँ पर रखें या इधर रखें या इधर रखें, उसका पोटेंशियल we to के बराबर होगा। क्लियर है बात? तो ये पॉइंट चार्ज के लिए था, इसको आप उतार लें, this is point charge के लिए। क्लियर है, समझ में आ गया? नेक्स्ट समझिए अब। तो ये बात आप समझ गए, यानी आप तीन चीज़ आपको याद रखना है कि पोटेंशियल के अंदर तीन बात हमेशा याद रखना। पहला बात तो ये याद रखना है आपको, पहला बात आपको ये याद रखना है कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जो होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जो होगा वो always are always perpendicular to equipotential surface, equipotential surface. पहला पॉइंट दिमाग में ये रहना चाहिए। दूसरा आपको ये याद रहना चाहिए कि पोटेंशियल जो होता है, पोटेंशियल बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, तीन बात याद रखना है। Potential always decreases along, along direction of इलेक्ट्रिक फील्ड अभी बताया हमने ये। और तीसरा पॉइंट आपको ये याद रखना है, तीसरा पॉइंट आपको ये याद रखना है कि पोटेंशियल डिफरेंसेस जो होगा, पोटेंशियल डिफरेंसेस, पोटेंशियल डिफरेंसेस जो होगा वो ज़ीरो होगा, यानी डेल we का वैल्यू जो होगा वो क्या होगा, ज़ीरो होगा। यानी that means अगर दो, अ, पॉइंट ले रहे हैं फाइनल, जैसे बी और A, V B minus V A बराबर ज़ीरो, तो वी बी बराबर क्या होगा, वी ए के बराबर होगा। ये तीन पॉइंट आपको इक्विपोटेंशियल से याद रखना है, ठीक। अब देखिए फॉर इन्फिनाइट प्लेन शीट के लिए, फॉर इन्फिनाइट प्लेन शीट लेते हैं हम, फॉर इन्फिनाइट प्लेन शीट ले रहे हैं, समझिए। जैसे कि अगर ये प्लेन शीट दिया हुआ है, इसको समझना है सिर्फ। अब इसमें क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जा रहा है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जा रहा है, ये सरफेसेस है, ठीक। अब ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जो जा रहा है, अब यहाँ पर हम क्या है, इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर और इस पॉइंट पर ये we one दिया हुआ है, ठीक। पॉइंट ए, बी और सी, तो क्या हम लिख सकते हैं V one is equal to V A is equal to V B is equal to V C? क्यों लिख सकते हैं? क्योंकि ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस है और ये सरफेस है, तो ये सरफेस क्या हो रहा है, परपेंडिकुलर हो रहा है ना, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस सरफेस के परपेंडिकुलर हो रहा है। तो जब सरफेस के परपेंडिकुलर हो रहा है तो जिस पॉइंट पर जहां पे भी हम रखेंगे उस पॉइंट को, तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल बराबर होगा, इससे शीट का जो पोटेंशियल दिया हुआ उसके बराबर होगा। V one is equal to V two is equal, V A is equal to V B is equal to V C. Clear ये बात समझ में आ गया। दूसरा, अगर मान लीजिए ये इसका we to दिया हुआ है और ये पॉइंट हम लिया पी और ये पॉइंट क्यू लिया और ये पॉइंट are लिया, तो इसमें भी किससे लिख सकते हैं, we to बराबर V P is equal to V Q is equal to V R. ये हुआ आपका ये चीज़, बात समझ में आ गया, क्लियर ये चीज़। फॉर वायर के लिए लीजिए, वायर के लिए सिलेंड्रिकल वायर, अगर वायर तो सिलेंड्रिकल फॉर्म में होता है, समझिए ये चीज़। अगर मान लीजिए ये आपका है तो ये सरफेस है, दो सरफेस, एक सरफेस ये आ रहा है, एक सरफेस ये आ रहा है, तो ये जो दो सरफेस आ रहा है तो इस पे जहाँ पे भी हम पोटेंशियल लगेंगे तो पोटेंशियल वैल्यू क्या होगा, बराबर होगा। लेकिन अगर हम चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन दिखाते थे, प्लस प्लस प्लस, ठीक, और प्लस से क्या होता है, आउटवर्ड की तरफ जाता है, बाहर की तरफ जाता है इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस, तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस बाहर की तरफ जा रहा है। अब अगर ये सरफेस में हम ले रहे हैं we one और ये ले रहे हैं we to, तो अब ज़रा आप बताएं कौन किससे बड़ा होगा, We one बड़ा होगा किससे, we to से। कैसे बड़ा होगा ये बात तो समझ में आ गया। We one बड़ा क्यों हो रहा है we to से, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस के डायरेक्शन में जाने से, अभी बताया था इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस के डायरेक्शन में जाने से पोटेंशियल क्या होता है, डिक्रीज होता है। तो पहला तो ये सरफेस आया तो ये तो बड़ा होगा, और फिर उसके बाद दूसरा सरफेस कौन सा आ रहा है, we to आ रहा है, ये इससे कम होगा। अगर और तीसरा सरफेस है तो और उससे कम होता जाता है ये चीज़। तो ये बात समझ में आ गया Equipotential सरफेसेस का मामला, ये चीज़ क्लियर है। चलिए अब हम लोग कुछ क्वेश्चंस देखते हैं और उसको समझने की कोशिश करते हैं। एकदम आसान है, ज़्यादा भारी नहीं है। चलिए पहला सवाल ये है, यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपके यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। पहला क्वेश्चन आपका ये दिया हुआ है कि एक Equipotential सरफेसेस है, एक ही मारा हुआ है, एक Equipotential सरफेस है, is that surface, Equipotential surface का पहचान क्या होगा, तो on which each and every point has the same potential, which has negative potential, which has positive potential, which has zero potential, which has zero potential difference. तो आप ये सवाल पढ़ करके आपको आपके जहन में अभी तीन पॉइंट हमने बताया था, वो तीन का तीन पॉइंट आपके दिमाग के अंदर रहना चाहिए। ये दिमाग के अंदर, आपके दिमाग से बाहर आउट ऑफ रेंज नहीं होना चाहिए ये चीज़। तो हमने ये कहा कि एक Equipotential सरफेस जो होगा वो किस तरीके से होगा, तो एक Equipotential सरफेस का पहचान ये है कि उसके हर पॉइंट पर पोटेंशियल क्या होगा, सेम होगा, क्योंकि यूकी का मतलब होता है इक्वल पोटेंशियल, तो आप समझ ही रहे हैं इक्वल पोटेंशियल। क्या नेगेटिव पोटेंशियल होगा, क्या पॉजिटिव पोटेंशियल होगा, तो ये दोनों गलत है, गलत है। जीरो पोटेंशियल होगा, ये भी गलत है, लेकिन पोटेंशियल डिफरेंस होगा ना जीरो, बिल्कुल। अभी तीन तीसरा पॉइंट में बताया था कि पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा, जीरो होगा। तो ये बात समझ में आ गया, जीरो पोटेंशियल डिफरेंस कैसे होगा। जैसे कि अगर, अगर समझिए ये आपका सरफेस है और ये पॉइंट वन है, पॉइंट टू है, पॉइंट थ्री, पॉइंट फोर है, V one, V two, V three, V four, और ये Equipotential सरफेस है, तो क्या होगा, V one is equal to V two is equal to V three is equal to V four. तो V two minus V one का वैल्यू क्या होगा, zero, V three minus V two का वैल्यू क्या होगा, जीरो, माइनस में इधर आएगा प्लस तो बराबर हो जाएगा, V four minus V three का वैल्यू क्या होगा, जीरो होगा। यानी पोटेंशियल डिफरेंस जो होगा वो उसका वैल्यू क्या होगा, जीरो होगा। क्लियर है बात। चलिए अब दूसरा क्वेश्चन समझिए। ये सब कंसेप्ट, आपके कंसेप्ट को बेहतर बनाने वाला क्वेश्चन है। चलिए देखिए ये question, if a unit charge is taken from one point to another point, ठीक है, over an Equipotential surface, then work is done on the charge, work is done by the charge, work is, work on the charge is constant, no work is done.
मतलब एक यूनिट चार्ज को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट में Equipotential सरफेस से लेकर जाया जाता है तो उस पर वर्क क्या होगा? तो हम लोगों ने पढ़ा था ये चीज़ कि डेल we बराबर होता है, डेल we बराबर होता है minus E into del R. Clear, ये बात समझ में आ रहा है? ये हम लोगों ने पढ़ा था। तो जब हमने पढ़ा था तो Equipotential सरफेस हम ले रहे हैं, मतलब एक पॉइंट, दो पॉइंट है, एक पॉइंट वन है और एक पॉइंट टू है। पहला पॉइंट से दूसरे पॉइंट या दूसरे पॉइंट से पहले पॉइंट की तरफ लेकर जा रहे हैं। तो Equipotential सरफेस में क्या होता है, we one का वैल्यू we to के बराबर होता है। डेल we बराबर हम लोग जानते हैं कि वर्क डन कहाँ, कहाँ से कहाँ, वन से टू तक, वन से दो तक लेके जा रहे हैं पर यूनिट चार्ज होता है। क्लियर? तो अब ये इसका डेल we का वैल्यू क्या होगा, डेल we का वैल्यू जीरो होगा, होगा कि नहीं होगा जीरो? डेल we का वैल्यू क्यों, पोटेंशियल डिफरेंसेस का वैल्यू क्या होता है, जीरो होता है। तो work done one minus two by Q, Q इससे मल्टीप्लाई करेंगे जीरो, तो वर्क डन क्या हो जाएगा, वर्क डन का वैल्यू जीरो हो जाएगा, तो कोई भी वर्क नहीं होगा। क्लियर है बात, कोई भी वर्क नहीं होगा। ऑप्शन नंबर डी डाल लीजिए इसको। चलिए देखिए यहाँ पर आपका क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है आपका, ध्यान दें। Some equipotential surfaces are shown in the figure, ये फिगर में दिया हुआ Equipotential सरफेसेस। क्या रहा है, determine the magnitude of electric field and in direction. Electric field का वैल्यू निकालना, उसका डायरेक्शन बताना है किस तरफ जा रहा है। तो देखिए ये फिगर देख करके ये समझ में आ रहा है कि ये है एक दो तीन चार, ठीक। इसके बीच का डिस्टेंस जो दिया हुआ है वो दस सेंटीमीटर दिया हुआ है, दस सेंटीमीटर, क्योंकि सरफेसेस क्या है, सरफेसेस है Equipotential, दस सेंटीमीटर बीच का डिस्टेंस। ये चालीस वोल्ट दिया हुआ है, ये तीस वोल्ट दिया हुआ है, ये बीस वोल्ट दिया हुआ और ये दस वोल्ट दिया हुआ। अब यहाँ पर तीन पॉइंट आपको याद रखना बनाने के लिए Equipotential, बस आपको तीन पॉइंट। पहला पॉइंट ये है कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जो होगा वो परपेंडिकुलर होगा Equipotential सरफेस के। तो आप मान लीजिए इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन पहले ड्रा कर दीजिए, इस सरफेस पे इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ड्रा कर दिया, 90 डिग्री शो हो रहा है ना, 90 डिग्री शो हो रहा है, 90 डिग्री शो हो रहा है, 90 डिग्री शो हो रहा है, हो गया इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स। अब इलेक्ट्रिक फील्ड का जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन उसका डायरेक्शन किधर दीजिएगा आप, इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन इस तरफ होगा या इस तरफ होगा, लेफ्ट साइड या राइट साइड। तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस का जो डायरेक्शन होगा वो आप किस तरीके से समझेंगे कि क्या होगा इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस का डायरेक्शन, वो आप समझेंगे, वो आप समझेंगे इस तरीके से कि पोटेंशियल जो है वो हमेशा डिक्रीज होता है। पोटेंशियल क्या होता है, हमेशा डिक्रीज होता है। पोटेंशियल हमेशा डिक्रीज होता है along direction of electric field. Electric field के जिस डायरेक्शन में हम इलेक्ट्रिक फील्ड को लेकर जाएँगे पोटेंशियल डिक्रीज होगा। तो चालीस है, तीस है, द-, बीस है, दस है, तो इसे घट रहा है ना, घट रहा, घट रहा, घट रहा, घट रहा, तो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन ये हो गया, ये हो गया इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन इस तरफ, मतलब राइट साइड। किस तरफ आया, राइट साइड आया। तो राइट साइड आया तो एक्सिस पॉजिटिव जा रहा है, एक्स एक्सिस पॉजिटिव जा रहा है, इधर जाता तो एक्स एक्सिस निगेटिव होता। तो इसमें ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर डी खत्म हो जाएगा, क्योंकि माइनस माइनस साइन खत्म हो जाएगा, पॉजिटिव आएगा, या तो ऑप्शन ए या ऑप्शन सी होगा। अब यहाँ पर जो है हम लोग क्या देखेंगे, फॉर्मूला हम लोग जानते हैं, ठीक है। तो क्या करेंगे, इस, इस पॉइंट को, इस पॉइंट को और इस पॉइंट को कंसीडर कर ले, कोई पॉइंट को भी कंसीडर कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। इसको इनिशियल मान लेते हैं और इसको क्या मान लेते हैं, फाइनल पॉइंट मान लेते हैं, क्योंकि इस तरफ जा रहे हैं इनिशियल से फाइनल की तरफ, तो इनिशियल से फाइनल की तरफ, तो हम लोग फॉर्मूला जानते हैं। अब फॉर्मूला लगाएँगे तीसरा पॉइंट वाला, del V, del V minus day E into del R. Clear ये बात। अब जब ये हमने लगाया तो क्या हुआ, ये फॉर्मूला जब लगाया तो डेल we, del we का वैल्यू क्या हुआ यहाँ पर, डेल we का वैल्यू जो हुआ, डेल we का वैल्यू we तीस माइनस चालीस, तीस माइनस क्या, final minus initial, minus E del R, del R कितना है 10 सेंटीमीटर, तो 10 सेंटीमीटर को हम जब चेंज करेंगे तो 10 बाई क्या हो गया, 10 बाई 100, क्लियर, मीटर में 10 बाई जब 100 किया तो क्या हुआ, ये 10 आ गया और ये 10 आ गया, 30 में से 40 गया, माइनस 10 आया, माइनस दस माइनस ई बाई टेन, सौ माइनस माइनस कैंसिल, तो ई बराबर कितना आ गया, 100 आ गया, 100 वोल्ट पर मीटर। तो किस डायरेक्शन में आया, आई कैप एक्स के डायरेक्शन में जा रहा है, तो ये हमारा आंसर हो गया। तो तीन पॉइंट याद रखना, सबसे पहले इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन ड्रा करना परपेंडिकुलरली, उसका डायरेक्शन देखना है किस तरफ जाएगा, और तीसरा फॉर्मूला ये वाला सेट करना है, डेल we बराबर minus E into del R. Clear ये बात। ये पहला क्वेश्चन, इसको उतार लीजिए आप क्वेश्चन को, और ये इसका सॉल्यूशन। ठीक, अब नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं हम। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है ये आपका, ये नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो ये है, इसमें भी ज़रा गौर कीजिए। कह रहा है कि some equipotential surfaces are shown in figure, determine the magnitude of electric field and its direction. अब यहाँ पर ये क्या है, ये आपका, आ, दिया हुआ है 10 वोल्ट, 20 वोल्ट, 30 वोल्ट, 40 वोल्ट, 50 वोल्ट। क्लियर, ये आपका Equipotential Surfaces दिया हुआ है, ऑप्शन में दिया हुआ है आपका। अब आप इसको किस तरीके से सोल्व करेंगे, तीन पॉइंट याद रखना है। सबसे पहले हम क्या बनाएँगे, ये बात समझ में आ गया। तो सबसे पहले, सबसे पहले हम क्या बनाएँगे, सबसे पहले हम बनाएँगे इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस परपेंडिकुलर, किस पे, सरफेसेस पे। देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका बड़ा आसान है, ज़्यादा भारी नहीं है। ठीक है, स्केल कहाँ गया, चलिए देखिए यहाँ पर मान लीजिए ये आपका लाइन है, सिर्फ समझना है इसको, ठीक। ये 10 वोल्ट दिया हुआ है, ये 20 वोल्ट दिया हुआ है, ये 30 दिया हुआ है, ये 40 दिया हुआ है, ये 50 दिया हुआ है, और ये आपका ओरिजिन है, ये 30 डिग्री दिया हुआ। अब ये सरफेस है, तो इस सरफेस पे आप क्या कीजिए, इस सरफेस पे सबसे पहले आपको ड्रा करना है इस सरफेस पे परपेंडिकुलर इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस। तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस आप ड्रा करें, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस आप ड्रा करें। ये हमने ड्रा किया इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस परपेंडिकुलर, ऐसे होगा ना ड्रा परपेंडिकुलर कैसे होगा, देखिए ये 30 डिग्री हुआ और ये कितना हुआ 90 डिग्री हुआ, ये 90 डिग्री हुआ। क्लियर ये बात? ये भी 90 डिग्री शो हो रहा है, ये भी 90 डिग्री, ये भी 90 डिग्री। अब इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस का डायरेक्शन किधर दीजिएगा, इस तरफ जाएगा या इस तरफ जाएगा? हम जानते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस के डायरेक्शन में जाने से पोटेंशियल क्या होता है, घटता है, घटता है। तो यहाँ पर 50 है, 40 है, 30 है, 20 है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस का डायरेक्शन इस तरफ होगा। तो ये हुआ इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस का डायरेक्शन। क्लियर ये बात समझ में आ गया? अब ये 90 है और ये कितना है, 30 डिग्री दिया हुआ है। तो अब ज़रा सा गौर ये करना है, समझना बात ये है कि ये एकदम आसान, सॉरी ये 30 नहीं, एक मिनट एक मिनट, ये 90 30 इधर दिया हुआ, 30 इधर दी, ये दिया हुआ है, ये करस्पॉन्डिंग एंगल 90 30, तो ये कितना हो जाएगा, 60 डिग्री हो जाएगा, ये 60 डिग्री हो जाएगा, 60 डिग्री हो जाएगा। तो ये 60 डिग्री हो गया, ये यहाँ से यहाँ कितना हो गया, 120 डिग्री हो गया, यहाँ से यहाँ कितना हो गया, 120 डिग्री हो गया। तो अब ज़रा सा गौर कीजिए ये चीज़ आप कि ये जो 60 डिग्री बना तो ये हुआ आपका 10 सेंटीमीटर, 0, 10, 20, 30, 40, इस तरीके से दिया हुआ डिस्टेंस एक्स के डायरेक्शन में। और ये हुआ इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस का डायरेक्शन इस तरफ, ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस हुआ, ये आपका आर हुआ, डेल आर का वैल्यू, दोनों के बीच का एंगल कितना हो रहा है, 60 डिग्री हो रहा है। तो अब फॉर्मूला हम बैठा देंगे, तीसरा पॉइंट, डेल we बराबर minus E del R cos theta, ठीक है, कॉस थीटा। अब ज़रा यहाँ पर गौर कीजिए कि 20 माइनस 30 बराबर माइनस ई हंड्रेड बाई क्या हुआ, 100, ten by, sorry ten by hundred, clear, cos 60 degree, cos 60 degree का वैल्यू कितना, 20 में से 30 गया, माइनस दस माइनस ई बाई टेन, दस बार में कैंसिल, कॉस 60 का वैल्यू होता है वन बाई टू, क्लियर, दस दूनी बीस, बीस को इससे मल्टीप्लाई करेंगे माइनस दो सौ minus E, minus minus cancel, E बराबर आया 200, ठीक है, वोल्ट पर मीटर विथ, विथ किधर जाएगा ये, किस डायरेक्शन में जा रहा है, एक्स एक्सिस के डायरेक्शन में जा रहा है, विथ एक्स एक्सिस 120 डिग्री पर, है ना। ये कितना ये बना रहा है ना, 120 डिग्री, 120 डिग्री किससे, एक्स एक्सिस से बना रहा है, एस एक्सिस से 120 डिग्री। तो ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा ए, 200 वोल्ट 120 degree with X axis. Clear ये बात समझ में आ गया? चलिए अब दूसरा क्वेश्चन देखते हैं।
दूसरा क्वेश्चन, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये, some equipotential surface are shown in electric field at any point, ठीक है। इलेक्ट्रिक फील्ड बताना, the electric field at any point क्या होगा। तो ये आपका क्वेश्चन है जो ये आपका दिया हुआ है। मतलब समझने वाली बात यह है कि यहाँ 60 वोल्ट दिया हुआ है, ये 30 वोल्ट दिया हुआ है इस सरफेस पर, और इस सरफेस पर 20 वोल्ट दिया हुआ है, ठीक। यहाँ से यहाँ जो रेडियस है 10 सेंटीमीटर है, फिर उसके बाद 10-10 सेंटीमीटर बढ़ते जा रहा है, 20 हुआ, फिर उसके बाद 30 हुआ, यहाँ से यहाँ तक रेडियस, ठीक। अब यहाँ पर देखिए ये जो ऑप्शन दिया हुआ है कह रहा है कि the electric field at any point, electric field क्या होगा। तो एग्जैक्टली तो इसमें आपका जो वैल्यू है वो तो फाइंड नहीं, वो तो वैल्यू नहीं दिया हुआ है क्योंकि अलग-अलग सरफेसेज है। तो इसमें आप perpendicular to the plane of paper, to the plane of paper, radially outward, radially. तो इससे आप क्या समझेंगे, आप ये समझेंगे कि इसमें जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस, मान लीजिए इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस आप गुजारेंगे इसमें, तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस का डायरेक्शन क्या होगा। देखिए 60 है, 60 के बाद 30 आ रहा है, 30 के बाद 20 आ रहा है। तो 60 30 20 से पता ये चल रहा है कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस की डायरेक्शन इस तरफ होगा, ऑडवर्ड होगा, रेडियली ऑडवर्ड। तो रेडियली ऑडवर्ड होने की वजह से क्या होगा, 60 होगा, 30 होगा, 20 होगा, इस वजह से ये घट रहा है पोटेंशियल। डायरेक्शन में जाते तो पोटेंशियल घटता है, तो यहाँ पर पोटेंशियल घट रहा है, तो पोटेंशियल घट रहा है तो ऑप्शन के हिसाब से इसमें आंसर हमारा क्या होगा, डायरेक्ट हमारा आंसर सी हो जाएगा, six by x square radially outward. Radially outward मतलब यही ऑप्शन होगा क्योंकि ये रेडियली है, ये परपेंडिकुलर है, ये परपेंडिकुलर टू द प्लेन है, ये गलत होगा, ये आंसर नहीं होगा। क्लियर। और अगर मान लीजिए हमें निकालना रहे, इसका वैल्यू फाइंड करना रहे, तो हम जानते हैं इस पॉइंट पर ये कैसा सरफेस है, ये एस्फेरिकल सरफेस है, ये एस्फेरिकल सरफेसेस है, एक इस एस्फेरिकल Equipotential Surfaces है, याद रखिएगा। तो इसमें यहाँ पर जो सोर्स चार्ज लेंगे हम क्यू लेंगे, पॉइंट चार्ज से निकालेंगे तो पॉइंट चार्ज का फॉर्मूला होता है इलेक्ट्रिक फील्ड पॉइंट चार्ज का K Q by R square, K Q by R square मतलब एक्स स्क्वायर ले ले आर स्क्वायर। वोल्ट पॉइंट चार्ज के लिए जो होता है वो क्या होता है, के, आ, आपका के क्यू बाई आर होता है, ठीक है। यहाँ यानी एक्स हम दे सकते हैं, अगर यहाँ पर देना चाहे आर भी दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो K Q by R, R, R कितना है आपका वैल्यू एक्स, यहाँ से यहाँ तक अगर हम निकाल ले तो 10 सेंटीमीटर होगा और 60 वोल्ट है तो 10 हुआ, 10 बाई क्या हुआ 100, और वीपी कितना लेंगे 60 लेंगे। किसी एक पॉइंट पर निकाल ले, इस पॉइंट पर भी निकाल सकते हैं, इस पॉइंट पर भी निकाल सकते हैं। तो क्या हो गया के क्यूब बाई ज़ीरो पॉइंट वन। अब ज़ीरो पॉइंट वन को सिक्सटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो के क्यू का वैल्यू क्या आएगा, sixty into zero point one आ जाएगा सिक्स। तो के क्यू का वैल्यू सिक्स आया। अब इस के क्यू का वैल्यू यहाँ पुट करें तो क्या हो जाएगा, six by x square electric field हो जाएगा। क्लियर ये बात समझ में आ गया ये क्वेश्चंस। अब यहाँ पर आखिरी सवाल है, अब इसको ध्यान दीजिए। अच्छा अच्छा क्वेश्चन, एकदम कंसेप्ट क्लियर करने वाला सवाल है। अब ये क्वेश्चंस आप जो देख रहे हैं ये ग्रिड बना हुआ है, ग्रिड बना हुआ है स्क्वायर का, और वन मीटर वन मीटर जो उसका साइड दिया हुआ है स्क्वायर का, वन मीटर चारों तरफ का साइड बराबर होता है। Represent a region in a shape containing a uniform electric field if potentials at point zero, मतलब O A B C D E F G पर रिस्पेक्टिवली पोटेंशियल दिया हुआ है, तो हमें बताना है कि इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी क्या होगी। देखिए आई और जे के फॉर्म में इलेक्ट्रिक फील्ड का इंटेंसिटी दिया हुआ है, तो ये भी बड़ा आसान सवाल है, एकदम इजी क्वेश्चन है, ज़्यादा भारी नहीं है समझना। देखिए सबसे पहले हम फिगर बनाते हैं इसका। इस क्वेश्चन का फिगर ये है, समझिएगा, ठीक। अब यहाँ पर ये है आपका ओ, ये हुआ ए और ये हुआ बी, ये हुआ सी, ये हुआ ई और ये हुआ एफ, ये हुआ डी, ये हुआ जी और ये हुआ एच। एकदम ज़बरदस्त ज़बरदस्त क्वेश्चन है, मज़ेदार सवाल है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, सबका वैल्यू दिया हुआ है, ओ पे ज़ीरो दिया हुआ है, ए पे माइनस वन दिया हुआ है, बी पे माइनस टू दिया हुआ है। तो ओ पे जो दिया हुआ है वैल्यू वो ज़ीरो दिया हुआ है, ए पर माइनस वन दिया हुआ है और बी पर माइनस टू दिया हुआ है। ज़ीरो यहाँ पर रखते हैं और minus one minus two. C पर आपका दिया हुआ है वन, सी पर वन, ई पर आपका दिया हुआ है ज़ीरो, ई पर जो वैल्यू दिया हुआ है ज़ीरो, डी पर जो वैल्यू दिया हुआ है टू, ई पर ज़ीरो, एफ पर माइनस वन दिया हुआ है और जी पर जो आपका दिया हुआ है वन और एच पर जो दिया हुआ वो ज़ीरो। ठीक, अब ये बन गया फिगर इसके हिसाब से जो चीज़ दिया हुआ था। अब ज़रा गौर कीजिए यहाँ पर, इसको ये माइनस वन है, ये माइनस वन है, ये ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, मतलब ये ज़ीरो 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 है तो वैल्यू जो है पोटेंशियल का बराबर हो रहा है ना, ये डायगोनल को मिला दिया तो ये जो लाइन जा रहा है, ये जो सरफेस हुआ, ये, ये Equapotential Surface हुआ। देखिए वन और वन मिल गया तो इसको मिला दिया डायगोनल को, ये क्या हुआ, सेम पोटेंशियल हुआ। माइनस वन माइनस वन इसको मिला दिया, सेम पोटेंशियल हुआ, यहाँ टू गया, यहाँ टू गया। क्लियर है बात। अब ये पोटेंशियल तो हो गया हमारा ये चीज़। अब यहाँ पर ये समझना है, जब ये पोटेंशियल हुआ आपका, ये पोटेंशियल का वैल्यू हुआ, यानी ये पोटेंशियल का वैल्यू दिया हुआ है, ये सरफेसेस बन गया। तो अब इस सरफेस के हिसाब से इलेक्ट्रिक फील्ड हमें ड्रा करना है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी हम डायगोनली ड्रा करते हैं 90 डिग्री। ये इलेक्ट्रिक फील्ड डायगोनली ड्रा कर दिया 90 डिग्री, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन। अब इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन का डायरेक्शन किधर होगा, देखिए टू है, जीरो है, माइनस टू है, तो जिस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड का लाइंस होता है पोटेंशियल वैसे वैसे क्या होता है, घटता जाता है, तो दो हो रहा है, जीरो घट रहा है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड का लाइंस इधर होगा। क्लियर ये बात, ये हो गया इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस। अब देखिए पता ये चला कि ये अगर हम इसको, इस सरफेसेस को या इसे, ठीक है, इसे अगर हम मानते हैं थीटा, ये एंगल मान लेते हैं, तो ये हुआ आपका इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस इस डायरेक्शन में गया, ये एंगल हुआ थीटा, तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन का कंपोनेंट होगा एक्स के डायरेक्शन में, एक इलेक्ट्रिक फील्ड का कंपोनेंट होगा वाई के डायरेक्शन में। क्लियर। तो ये मैग्नीट्यूड जो दो होगा वो एक्स और वाई के डायरेक्शन में, तो ये पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रहा है तो ये आई कैप हो गया, ये निगेटिव जे कैप में जा रहा है तो ये माइनस जे कैप हो गया, है ना, नीचे जे के तरफ जा रहा है, नीचे की तरफ जा रहा है। तो अब इसका मैग्नीट्यूड अगर निकालना होगा तो क्या होगा, आई प्लस जे कैप तो होगा, तो प्लस माइनस क्या होगा, माइनस, तो I minus J cap volt per metre, ठीक। तो ऑप्शन कौन सा हो गया, देखिए ऑप्शन हो गया आपका B, I minus J volt per metre. तो ये सवाल समझ में आ गया, आसान सा एकदम मज़ेदार सवाल था। बस तीन पॉइंट याद रखना। पहला पॉइंट, पहला पॉइंट आपको ये याद रखना, परपेंडिकुलर होना चाहिए इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस किसके, सरफेस के ऊपर। दूसरा पॉइंट या, याद ये रखना कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन के डायरेक्शन में जाएँगे हम तो पोटेंशियल क्या होगा, डिक्रीज होता रहेगा, घटता जाएगा, यानी पोटेंशियल घट रहा है तो उसी डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस देना है, पोटेंशियल घट रहा था उसी लाइन डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस हुआ। और तीसरा फॉर्मूला याद लगाना, डेल we बराबर minus E into del R, ठीक। तो ये हुआ Equipotential Surface का कंसेप्ट क्लियर। बाकी इसके बाद जो पहले वाले लेक्चर्स में हमने बताया था कि इसमें माइनस दे दीजिएगा, वहाँ पे प्रॉब्लम हुआ था खाली सिर्फ। बाकी आप सारा क्वेश्चंस आप बनाएँ, घर पर प्रैक्टिस करें, और नेक्स्ट वीडियो इंशाल्लाह हम बनाएँगे इस पर, इलेक्ट्रिक डायपोल पर। Thank you for watching this video. Share कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा।